दूसरा अध्याए भक्ति का दुख दूर करने के लिए नारद जी का उद्योग नारद जी ने कहा बाले तुम व्यर्थ ही अपने को क्यों खेद में डाल रही हो अरे तुम इतनी चिंतातुर क्यों हो भगवान श्री कृष्ण के चरण कमलों का चिंतन करो उनकी क्रिपा से तुम्हारा सारा दुख दूर हो जाएगा जिन्होंने कौर्मों के अत्याचार से द्रौपदी की रक्षा की थी और गोप सुन्दरियों को सनात किया था वे श्री कृष्ण कहीं चले थोड़े ही गये हैं फिर तुम तो भक्ति हो और सदा उन्हें प्राणों से भी प्यारी हो तुम्हारे बुलाने पर तो भगवान नीचों के घरों में भी चले जाते हैं सत्य, त्रेता और द्वापर इन तीन युगों में ज्ञान और वैराग्य मुर्ति के साधन थे किन्तु कल्यूग में तो केवल भक्ति ही ब्रह्म सायुज्य की प्राप्ति कराने वाली है यह सोचकर ही परमानंद चिन्मूर्ती ज्यान सुरूप श्री हरी ने अपने सत सुरूप से तुम्हें रचा है तुम साक्षाथ श्री कृष्म चंद्र की प्रिया और परम सुंदरी हो एक बार जब तुमने हाथ जोड़ कर पूछा था कि मैं क्या करूँ तब भगवान ने तुम्हें यही आज्या दी थी कि मेरे भक्तों का पोशन करो तुमने भगवान की वह आज्या स्विकार कर ली इससे तुम पर श्री हरी बहुत प्रसंद्न हुए और तुम्हारी सेवा करने के लिए मुक्ति को तुम्हें दासी के रूप में दे दिया और इन ज्यान वैराग्य को पुत्रों के रूप में तुम अपने साक्षात सरूप से वैकुंठ धाम में ही भक्तों का पोशन करती हो भू लोक में तो तुमने उनकी पुष्ट के लिए केवल छाया रूप धारन कर रखा है तब तुम मुक्ति ज्यान और वैराग्य को साथ लिए प्रित्वी तलपर आई और सत्य युग से द् पासी मुक्ति पाखंड रूप रोग से पीलत होकर छीन होने लगी थी इसलिए वह तो तुरंत ही तुम्हारी आज्या से वैकुंठ लोक को चली गई इस लोक में भी तुम्हारे स्मरण करने से ही वह आती है और फिर चली जाती है किन्तु इन ज्यान वैराग्य को तुमने पुत्र मानकर अपने पास ही रख छोड़ा है फिर भी कल्यूग में इनकी उपेक्षा होने के कारण तुम्हारे ये पुत्र उत्साह, हीन और व्रिध हो गये हैं, फिर भी तुम चिंता न करो, मैं इनके नवजीवन का उपाय सोचता हूँ, सुमुखी, कली के समान कोई भी युग नहीं है, इस युग में मैं तुम्हें घर घर में प्रतेक पुरुष के हिरदय में स्थापित कर दूँगा, देखो, अन्य सब धर्मों को दब रख कर यदि मैंने लोक में तुम्हारा प्रचार न किया, तो मैं श्री हरी का दास नहीं, इस कल्यूग में जो जीव तुमसे युप्त होंगे, वे पापी होने पर भी बेखटके भगवान श्री कृष्ण के अभय धान को प्राप्त होंगे, जिनके हिरदय में निरंतर प् उन्हें प्रेत, पिशाच, राक्षस या दैत्य आदी स्पर्ष करने में भी समर्थ नहीं हो सकते, भगवान तप, वेदाध्यन, ज्यान और कर्म आदी किसी भी साधन से वश में नहीं किये जा सकते, वे केवल भक्ति से ही वशी भूत होते हैं, इसमें श्री गोपी जन प् पुन्य प्रताप से भक्ति में अनुराग होता है, कल्युग में केवल भक्ति, केवल भक्ति ही सार है, भक्ति से तो साक्षात श्री कृष्ण चंडर सामने उपस्तित हो जाते हैं, जो लोग भक्ति से द्रोह करते हैं, वे तीनों लोकों में दुख ही दुख पाते हैं, पस पस व्रत तीर्थ योग यग्य और ज्ञान चर्चा आदी बहुत से साधनों की कोई आवश्यक्ता नहीं है एक मात्र भक्ति ही मुक्ति देने वाली है सूत जी कहते हैं इस प्रकार नारज जी के निरणय किये हुए अपने महात्मि को सुनकर भक्ति के सारे अंग मैं सदा आपके हृदय में रहूंगी कभी आपको छोड़कर नहीं जाओंगी साधो आप बड़े क्रिपालु हैं आपने छण भर में ही मेरा सारा दुख दूर कर दिया किन्त अभी मेरे पुत्रों में चेतना नहीं आई है आप इने शीग्रही सचेत कर दीजिए जगा सूत जी कहते हैं भक्ति के ये वचन सुनकर नारत जी को बड़ी करुणा आई और वे उन्हें हाथ से हिला डुला कर जगाने लगे फिर उनके कान के पास मुह लगा कर जोर से कहा ओ ग्यान जल्दी जग पड़ो ओ वैराग्या जल्दी जग पड़ो फिर उन्होंने वेदध से बहुत चोर लगा कर उठे किंतु आलस्य के कारण वे दोनों जम्हाई लेते रहे नेत्र उघाड कर देख भी नहीं सके उनके बाल बगुलों की तरह सफेद हो गये थे उनके अंग प्रायह सूखे काट के समान निस्तेज और कठोर हो गये थे इस प्रकार भूख प्यास क के मारे अत्यंत दुर्बल होने के कारण उन्हें फिर सोते देख नारज जी को बड़ी चिंता हुई और वे सोचने लगे अब मुझे क्या करना चाहिए इनकी यह नींद और इससे भी बढ़कर इनकी व्रिधावस्था कैसे दूर हो शौनक जी इस प्रकार चिंता करते करते वे भगवान का स्मरन करने लगे उसी समय यह आकाशवानी हुई कि मुने खेद मत करो तुम्हारा यह उद्योग निस्संदेह सफल होगा देवर्शे इसके लिए तुम एक सतकर्म करो वह कर्म तुम्हें संत शिरोमनी महानुभाव बताएंगे उस सतकर्म का अनुष्ठान क करते ही छण भर में उनकी नींद और व्रिद्धा वस्था चली जाएगी तथा सरवत्र भक्ति का प्रसार होगा यह आकाशवानी वहां सभी को साफ साफ सुनाई दी इससे नारज जी को बड़ा विस्मे हुआ और वे कहने लगे मुझे तो इसका कुछ आशे समझ में नहीं आया नरज जी बोले इस आकाशवानी ने भी गुप्त रूप में ही बात कही है यह नहीं बताया कि वह कौन सा साधन किया जाए जिससे इनका कार्य सिद्ध हो वे संत नजाने कहां मिलेंगे और किस प्रकार उस साधन को बताएंगे अब आकाशवानी ने जो कुछ कहा है उस को वही छोड़कर नारज मुनी वहां से चल पड़े और प्रतेक तीर्थ में जा जाकर मार्ग में मिलने वाले मुनीश्वरों से वह साधन पूछने लगे उनकी उस बात को सुनते तो सब थे किन्तु उसके विशय में कोई कुछ भी निश्चित उत्तर न देता कि ही ने उस उने के भय से बात को टाल टूल कर खिसक गए त्रिलोकी में महानाश्चर जनक हाहाकार मच गया लोग आपस में कानाफूसी करने लगे भाई जब वेद ध्वनी वेदांत घोश और बार बार गीता पाठ सुनाने पर भी भक्ति ज्ञान और वैराग्य ये तीनों नहीं जग ग्यान नहीं है उसे दूसरे संसारी लोग कैसे बता सकते हैं इस प्रकार जिन जिन रिशियों से इसके विशे में पूछा गया उन्होंने निरणय करके यही कहा कि यह बात दोसाध्य ही है तब नारज जी बहुत चिंतातुर हुए और बदरी वन में आये ग्यान वैराग्य को जगाने के लिए महा उन्होंने यह निश्चे किया कि मैं तब करूंगा इसी समय उन्हें अपने सामने करोणों सूरियों के समान तेजस्वी सनकादी मुनिश्वर दिखाई दिये उन्हें देखकर वे मुनिश्रेष्ट कहने लगे नारज जी ने कहा महात्माओ इस समय ब अधी लोग बड़े योगी गुद्धिमान और विद्वान हैं आप देखने में पांच-पांच वर्ष के बालक से जान पड़ते हैं किन्तु हैं पूर्वजों के भी पूर्वज आप लोग सदा वेकुंट धाम में निवास करते हैं निरंतर हरी कीर्टन में तत्पर रहते हैं भगवल लिला मृत का रसास स्वादन कर सदा उसी में उन्मत रहते हैं और एक मात्र भगवत कथा ही आपके जीवन का अधार है हरी शरणम भगवान ही हमारे रक्षक हैं यह वाक्य सरवदा आपके मुख में रहता है इसी से काल प्रेरित व्रद्धा वस्था भी आपको बाधा नहीं पहुँचाती पूर्वकाल में आपके भुरुभंग मात्र से भगवान विश्णु के द्वारपाल जय और विजय तुरंत प्रित्वी पर गिर गए थे और फिर आपकी ही कृपा से वे पुनह वैकुंठ लोग पहुँच गए धन्य है इस समय आपका दर्शन बड़े सोभाग्य से ही हुआ है मैं बहुत दीन हूँ और आप लोग सोभाव से ही दयालू है इसलिए मुझ पर आपको अवश्चिक्रिपा करनी चाहिए बताईए आकाश मानी ने जिसके विशय में कहा है वह कौन सा साधन है और मुझे किस प्रकार उसका अनुष्ठान करना चाहिए आप इसका विस्तार से वरणन कीजिए भक्ति ज्यान और वैराग्य को किस प्रकार सुख मिल सकता है और किस तरह इनकी प्रेम पूरुवक सब प्रतिष्ठा की जा सकती है सनकादी ने कहा देवर्शे आप चिंता न करें मन में प्रसन्न हूं उनके उद्धार का एक सरल उपाय पहले से ही विद्यमान है नारत जी आप धन्य हैं आप विरक्तों के शिरोमण हैं श्रीक्रिष्ण दासों के शाश्वत पत्रदर्शक एव भक्त के लिए जो उद्योक कर रहे हैं यह आपके लिए कोई आश्चर की बात नहीं समझनी चाहिए भगवान के भक्त के लिए तो भक्त की सम्यक स्थापना करना सदा उचित ही है रिशियों ने संसार में अनेकों मार्ग प्रकट किये हैं किन्तु वे सभी कष्ट साध्य है और परिणाम में प्रायह स्वर्ग की ही प्राप्ति कराने वाले हैं अभी तक भगवान की प्राप्ति कराने वाला मार्ग तो गुप्त ही रहा है उसका उपदेश करने वाला पुरुष प्रायह भाग्य से ही मिलता है आपको आकाश मानी ने जिस सतकर्म का संकेत किया है उस प्रसन्न और समाहित चित्त होकर सुनिए नारजी, द्रव्य यग्य, तपो यग्य, योग यग्य और स्वाध्याय रूप ज्ञान यग्य ये सब तो स्वरगादी की प्रात्ति कराने वाले कर्म की ही और संकेत करते हैं पंडितों ने ज्ञान यग्य को ही सतकर्म का सूचक माना है। वह श्री मत भागवत का पारायन है जिसका गान शुक आदी महानुभाव ने किया है। उसके शब्द सुनने से ही भक्ति, ज्ञान और वैराग्य को बड़ा बल मिलेगा। इससे ज्ञान वैराग्य का कष्ट देगा। सिंग की गर्जना सुनकर जैसे भेड़िये भाग जाते हैं उसी प्रकार श्री मत भागवत की ध्वन से कल्युक के सारे दोश नस्ट हो जाएंगे। तब प्रेमरस प्रवाहित करने वाली भक्ति ज्ञान और वैराग्य को साथ लेकर प्रतेक घर और विक्त के हिर किन्त फिर भी भक्ति ज्ञान और वैराग्य ये तीनों नहीं जगे। ऐसी इस्थिति में श्री मत भागवत सुनाने से वे कैसे जगेंगे। क्योंकि उस कथा के प्रतेक श्लोक और प्रतेक पद में भी वेदों का ही तो सारांश है। आप लोग शरणागत वत्सल हैं तथ आपका दर्शन कभी व्यर्थ नहीं होता। इसलिए मेरा यह संदेह दूर कर दीजिए इस कार्य में विलंब न कीजिए। संकादी ने कहा श्री मत भागवत की कथा वेद और उपनिशदों के सार से बनी है। इसलिए उनसे अलग उनकी फल रूपा होने के कारण वह बड़ किन्तु इस इस्थिती में उसका आस्वादन नहीं किया जा सकता। वही जब अलग होकर फल के रूप में आ जाता है तब संसार में सभी को प्रिय लगने लगता है। दूध में घी रहता ही है किन्तु उस समय उसका अलग स्वाद नहीं मिलता। वही जब उससे अलग हो जा करता है तब देवताओं के लिए भी स्वाद वर्धक हो जाता है खांड एक के ओर चोर और बीच में भी व्याप्त रहती है तथा भी अलग होने पर उसकी कुछ और ही मिठास होती है ऐसी ही यह भागवत की कथा है यह भागवत पुरान वेदों के समान है श्री व्यास देव इसे भक्ति ज्यान और वैराग की स्थापना के लिए प्रकाशित किया है पूर्वकाल में जिस समय वेद वेदांत के पारगामी और गीता की भी रचना करने वाले भगवान व्यास देव खिन होकर अज्यान समुद्र में गोते खा रहे थे उस समय आपने ही उन्हें चार श आपको आश्चरी क्यों हो रहा है जो आप हमसे प्रश्न कर रहे हैं आपको उन्हें शोक और दुख का विनाश करने वाला श्री मद भागवत पुरान ही सुनाना चाहिए नारज जी ने कहा महानुभाओ आपका दर्शन जीव के संपूर्ण पापों को ततकाल नश्ट कर द लेता है और जो संसार दुख रूप दावानल से तपे हुए हैं उन पर शीग्रही शान्ति की वर्शा करता है आप निरंतर शेश जी के सहस्त्र मुखों से गाय हुए भगवत कथा मृत का ही पान करते रहते हैं मैं प्रेम लक्षणा भक्ति का प्रकाश करने के उद्देश से आपकी शरण लेता हूं जब अनेकों जन्मों के संचित पुन्य पुन्ज का उदय होने से मनुष्य को सत्संग मिलता है तब वह उसके अज्ञान जनित मोह और मद रूप अंधकार का नाश करके विवेक उदय होता है